अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूँ आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R Shah. जनवरी सेकंड फ़ेज़ 11 से 20 जनवरी 2024, अगले 10 दिन आपके लिए कैसे जाएँगे, सबसे बड़ी भविष्यवाणी पार्ट टू। लग्न के हिसाब से प्रिडिक्शंस है, जितनी भी प्रिडिक्शंस यहाँ पे की जाती है उस उसका सबसे माइन्यूट वर्जन, अगर पहले से पता हो कि आने वाले 10 दिनों में कौन से दिन आपके लिए नकारात्मक रह सकते हैं, आपका जो भी लग्न हो, व्यक्तिगत जन्मांक में अवस्थाएँ अलग हो सकती है तो उसके अनुरूप उसका प्रभाव भी थोड़ा सा ज्यादा या कम हो सकता है, लेकिन नेगेटिव दिनों में देखिएगा जिस भी लग्न के लिए वो तारीखें बताई जाएँगी उन दिनों में प्रतिकूल परिस्थितियाँ बनेगी, तो आप पहले से सचेत रह सकते हैं। और दूसरी जो आपकी कंप्लेन है कि नेगेटिव 100% होता है, पॉजिटिव क्यों नहीं होता, उसके लिए अगर ये हो रहा है मतलब ग्रहों की बैलेंसिंग अनिवार्य है, तो क्या किया जाए। इसी यूट्यूब चैनल पर हर दोपहर को ग्रहों की बैलेंसिंग के दैनिक प्रयोग का सेगमेंट M K S A master की सुवर्ण अक्षर प्रस्तुत होता है। उन प्रयोगों को नित्य रूप से अपने जीवन का हिस्सा बना लीजिए। लॉन्गर टर्म में आपके जीवन में बहुत सारी पॉजिटिविटी लाने में हम एक छोटा सा निमित्त बनेंगे। कल के वीडियो में बात की थी मेष लग्न से लेकर कन्या लग्न की। आज के इस वीडियो में बात करेंगे <clears throat> बाकी के छह लग्नों लग्नों की, मतलब तुला लग्न से लेकर मीन लग्न की। तुला लग्न जन्मांक खोलिए, बहुत सारी कुंडलियाँ होंगी। पहली जो कुंडली होगी उसमें बारह खाने ऊपर ऊपर वाले सेंटर के खाने में देखिए, वहाँ पे लग्न ल इंग्लिश में हुआ तो एसेंडेंट या फिर एएस लिखा होगा। उसी खाने में अगर नंबर सेवन लिखा हुआ है मतलब तुला लग्न हुआ। पहले फ़ेज़ में शुरुआती कुछ दिन मतलब 30 दिसंबर से 2 जनवरी तक का समय आपके लिए थोड़ा सा विपरीत था। उसके बाद आपके लिए परिस्थितियाँ बहुत ही अनुकूल जा रही है। सेकंड फ़ेज़ की बात करें तो सूर्यदेव के राशि परिवर्तन के बाद जो दो तीन दिन है मतलब 16, 17, 18 जनवरी आपके लिए नेगेटिव रह सकता है। तीन दिनों की बात है, उन तीन दिनों को संभाल दीजिए। वहाँ पे कोई भी बड़ा या एडवेंचरस कार्य मत कीजिए। डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वाद विवाद उस प्रकार का हिस्सा मत बनिए। हेल्थ सेक्टर में ध्यान रखिए, शांति से यह दिन निकाल दीजिए। अदरवाइज दूसरे फ़ेज़ की बात करें तो बाकी के जितने भी दिन है वो आपके लिए लकी डेज कह सकते हैं। मानसिक शांति का अनुभव करवाने वाला समय है। अच्छे खासे पैसे भी हाथ में आने चाहिए। कैरियर प्रॉस्पेक्ट्स में बहुत सारी नई अपॉर्चुनिटीज आपको यहाँ पे मिल सकती है। तो दूसरा फ़ेज़ तीन दिनों को संभाल दीजिए, अदरवाइज तुला लग्न वालों के लिए काफी अच्छा है।
बात करें वृश्चिक लग्न की। जन्मांक खोलिए, बहुत सारी कुंडलियाँ होंगी, उसमें पहली कुंडली लग्न कुंडली और कुंडली में बारह खाने होते हैं, ऊपर वाले सेंटर वाले खाने में देखिएगा, वहाँ पे लग्न ल इंग्लिश में हुआ तो एसेंडेंट या एएस लिखा होगा, वहाँ पे अगर नंबर एट लिखा हुआ है, आठ नंबर, मतलब वृश्चिक लग्न हुआ। अभी आपके लिए नेगेटिव फ़ेज़ चल रहा है, छह सात आठ नौ दस जनवरी आपके लिए नेगेटिव है, तो कहीं ना कहीं विपरीत परिस्थितियाँ बनी होगी, मानसिक शांति थोड़ी सी डिस्टर्ब हुई होगी, कहीं पे हेल्थ रिलेटेड कुछ इश्यूज भी चल रहे होंगे। अब दूसरे फ़ेज़ में एक भी दिन नेगेटिव नहीं है। छोटी मोटी पारिवारिक यात्रा या सोशल गेट टुगेदर भी 11 से 15 तारीख के बीच में हो सकता है और आ, कुछ सामाजिक या पारिवारिक रूप से कुछ खर्च की स्थितियाँ बन सकती है, बहुत सारे नए आइडियाज मिल सकते हैं। आपका कोई काम फंसा हुआ है तो किसी की सलाह के द्वारा या फिर इंट्यूशन के द्वारा उससे बाहर निकलने का मार्ग मिल सकता है पूरे दूसरे सप्ताह में। पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस, मतलब पंद्रह जनवरी से बीस जनवरी तक का जो समय है वो कैरियर प्रोस्पेक्ट्स में नई अपॉर्चुनिटी का समय है। वहां पे जो भी अपॉर्चुनिटीज मिलती है दोनों हाथों से ग्रैब कर लीजिए। थोड़े से धनलाभ की स्थितियां भी इस फेज में आपके लिए बन सकती है। बात करें धनु लग्न की, जन्मांक खोलिए, बहुत सारी कुंडलियां होंगी। पहली कुंडली लग्न कुंडली, कुंडली में बारह खाने, ऊपर वाले सेंटर के खाने में देखिएगा, जहां पे लग्न ल इंग्लिश में हुआ तो एसेंडेंट या एएस लिखा हुआ है, वहां पे अगर नंबर नाइन लिखा हुआ है, नौ नंबर, मतलब धनु लग्न हुआ। ये थोड़ा सा कैओस वाला है। अभी आठ, नौ और दस जनवरी आपके लिए नेगेटिव है। कैरियर प्रोस्पेक्ट्स में स्ट्रेस का अनुभव होगा और शुभ मांगलिक कार्य भी घर परिवार में हो सकता है, ये भी समाचार मिलेगा। पारिवारिक रूप से अगर कोई मामला कहीं पे फंसा हुआ है तो उसे वहां पे बहुत ज्यादा स्पष्ट वक्ता मत बनिएगा, अदरवाइज अपमानजनक सिचुएशंस भी बन सकती है परिवार में कहीं पे भी। सच्चाई वहीं पे बोलनी चाहिए जब तीन कंडीशंस फुलफिल हो। जो आप बोलेंगे वो सामने वाला समझ पाए, स्वीकार कर पाए और उसके बाद उसके अनुरूप सुधार ला पाए। अगर तीनों में से कोई भी कंडीशन आपको लगती है कि फुलफिल नहीं होती है तो वहां पे सत्य बोलने का कोई अर्थ नहीं रहता। तो इस एक चीज का ध्यान रखिएगा पूरे जनवरी महीने में धनु लग्न वाले। दूसरे फेज की बात करें तो दूसरा फेज ओवरऑल आपके लिए अच्छा है। उसमें भी 15, 16 और 17 जनवरी पूरे जनवरी महीने के सबसे लकी डेज कह सकते हैं। Those who are unmarried, 14 जनवरी के बाद आपके लिए विवाह के योग बनना शुरू होंगे। मैं फिर से कह रहा हूं, पारिवारिक मामलों में कोई ज्यादा गड़बड़ ना हो उसका ध्यान रखना है।
कैरियर प्रोस्पेक्ट्स के लिए ये महीना अच्छा है, नई अपॉर्चुनिटीज भी मिलेगी, लेकिन वहाँ पे कुछ अगर जॉब कर रहे हो तो कुछ ऐसे गोल्स दिए जाएँगे जिसके कारण स्ट्रेस बने। होता है ना, कई बार टारगेट दिए जाता है कि ये आपको कंप्लीट करना है। तो कैरियर प्रोस्पेक्ट्स के लिए समय अच्छा है, लेकिन स्ट्रेस की अनुभूति ये करवाएगा। और पारिवारिक मामलों में ये जो स्ट्रेस चल रहा होगा, दोनों कंबाइन जब हो जाएँगे तो स्ट्रेस थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। वैसे धनु लग्न वाले लंबे समय से स्ट्रेस का अनुभव कर रहे हैं। मकर लग्न की बात करें, जन्मांक खोलिए, बहुत सारी कुंडलियाँ होंगी। पहली कुंडली लग्न कुंडली, कुंडली के बारह खाने, ऊपर वाले सेंटर वाले खाने में देखिए लग्न ल इंग्लिश में हुआ तो एसेंडेंट या एस लिखा होगा। वहाँ पे अगर दस नंबर लिखा हुआ है मतलब मकर लग्न हुआ। दिसंबर महीने में जो कैओस वाली सिचुएशंस बनी थी, जनवरी महीने में आपके मान सम्मान में अभिवृद्धि हो ऐसा एक या एक से ज्यादा घटनाक्रम बन सकता है। पारिवारिक दृष्टिकोण से ये महीना काफी अच्छा है। अगर परिवार के किसी भी सदस्य के साथ आपका थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ गया था तो उसे सुधारने के लिए काफी अच्छा समय है। सेकंड और थर्ड फेज, अगर प्रॉपर्टी रिलेटेड कोई भी काम लेना है, बेचना है, रेंट पे लेना देना है, वो कोई बाकी रह गया था तो सेकंड और थर्ड फेज में ये हो जाएगा। अ, अभी आठ तारीख से आपके लिए नेगेटिव तारीखें शुरू होगी, आठ नौ दस जनवरी जो फर्स्ट फेज में हमने बताया था, और ग्यारह जनवरी भी, मतलब लगातार चार दिन नेगेटिव है। आज वीडियो छह जनवरी को ये शूट हो रहा है, तो आठ नौ दस और ग्यारह जनवरी आपके लिए नेगेटिव है। उसके बाद पूरा जो सेकंड फेज है वो आपके लिए लकी फेज है। बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह जनवरी कैरियर प्रोस्पेक्ट्स के लिए काफ़ी अच्छा है। जो भी नई अपॉर्चुनिटी मिलती है उसे ग्रैब कर लीजिए। अच्छे खासे पैसे भी आपके, मतलब आपके जन्मांक में जो स्ट्रेंथनिंग है उसके अनुसार धन लाभ की स्थितियाँ भी ये बना सकता है। मानसिक शांति का भी ये समय रहेगा और पारिवारिक रूप से जिनके भी साथ संबंध खराब हुए हैं उसे सुधारने के लिए भी ये फेज काफ़ी अच्छा दिख रहा है। बात कर लेते हैं कुंभ लग्न की। शुरुआत में फर्स्ट फेज में भी मैंने बताया था कि पहला फेज ठीक है, नेगेटिव दिन इतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये आपको लोनलीनेस या डिप्रेशन फील करवाने वाला महीना रह सकता है। 10 जनवरी के बाद कोई भी बड़े डिसीजंस आपको नहीं लेने चाहिए 12 फरवरी तक। तो पेंडिंग रखिए, मतलब पैनी नजर बना के रखिए। लग्न कुंडली में अगर सेंटर वाले लग्न वाले खाने में 11 नंबर लिखा हुआ है, मतलब आपका कुंभ लग्न हुआ। 10 जनवरी के बाद मूड स्विंग के आप शिकार हो सकते हैं। खुद के ऊपर का जो आत्मविश्वास है वो थोड़ा सा हिला डिला हुआ नजर आएगा। आपकी सामान्य रूप से कुंभ लग्न वालों को मैंने देखा है कि उन डिसीजन लेने में वो क्रिस्टल क्लियर रहते हैं, yes then yes, no then no, बीच की कोई बात नहीं। लेकिन यहाँ पे आप खुद के डिसीजन के ऊपर आप खुद ही संशय करने लगे, इस प्रकार की स्थितियाँ बन सकती है। संतान के लिए खर्च की स्थितियाँ बन सकती है।
सेकंड और थर्ड फ़ेज़ में यह हो सकता है कि आपकी पीठ पीछे कुछ षड्यंत्र चल रहा हो, अचानक आपके सामने आ जाए। लेकिन ये रिवेंज लेने का समय नहीं है। नोट डाउन कर लीजिए कि वो कौन था गद्दार। जब समय आएगा तब उसे अच्छी तरह से सबक सिखाइएगा। विदेश संबंधित कार्य आपका कोई भी है तो उसके लिए सेकंड और थर्ड फ़ेज़ काफ़ी अच्छा है। लेकिन ये लोनलीनेस फील करवाएगा, ये मूड स्विंग आप कह सकते हैं, निर्णय लेने की क्षमता थोड़ी सी बाधित हो, ऐसी चीज़ें हो सकती है। सेकंड फ़ेज़ में एक भी नेगेटिव दिन नहीं है। पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह जनवरी पूरे जनवरी महीने के लकी डेज़ कह सकते हैं कैरियर प्रोस्पेक्ट्स के संदर्भ में। कैरियर के संदर्भ में कुछ नई अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिल सकती है, आकस्मिक धन लाभ की स्थितियाँ भी यहाँ पे बन सकती है। एक भी नेगेटिव दिन नहीं है, फिर भी मैं कह रहा हूँ कि इस प्रकार की स्थितियाँ बनेगी तो अपने आप को थोड़ा सा कंट्रोल में रखिए, क्योंकि जो आप खुद है वो ही थोड़ा सा हिलता डुलता हुआ नजर आ रहा है। लगना मतलब आप खुद, तो थोड़ा सा संभल जाइएगा। और आखिर में बात करें मीन लग्न की। लग्न कुंडली के बारह खानों में ऊपर वाले सेंटर वाले खाने में जहाँ पे लग्न ल एसेंडेंट एस लिखा है, वहाँ पे अगर बारह नंबर लिखा हुआ है मतलब मीन लग्न हुआ। कैरियर प्रोस्पेक्ट्स के लिए तो, तो ये सुपर्ब महीना है, संतान के सुख का महीना है। संतान रिलेटेड कोई गुड न्यूज मिल चुकी होगी उनके कैरियर के संदर्भ में, उनके विवाह के संदर्भ में। Those who are planning for a child, जनवरी का महीना काफी अच्छा है। स्टूडेंट के लिए सुपर्ब है। स्टॉक मार्केट में काम कर रहे हो, मीन लग्न है, सुपर्ब है। दूसरा फेज भी सुपर्ब है। एक चीज का ध्यान रखिए, सब कुछ सुपर्ब है। मैं सुपर्ब शब्द का प्रयोग जो लोग रेगुलरली देखते होंगे मैं बहुत कम बार करता हूँ। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है वहाँ पे विवाद से बचिए। देखिए दो चीजें होती है साहब, सफलता मिलना और सफलता को पचाना। तो जो भी सक्सेस आपको मिले उसे डाइजेस्ट करके थोड़ा सा लो रहने की, विनम्रता के साथ रहने की कोशिश कीजिएगा। कोई आपको प्रोवोक कर सकता है आपके कर्मस्थान में, तो जरूरी नहीं कि हर एक्शन के ऊपर रिएक्शन दिया जाए। शांति के साथ उसे निग्लेक्ट कर दीजिए और अपने काम पे आगे बढ़िए। सूर्यदेव के राशि परिवर्तन के आसपास वाले दो दिन 14 और 15 जनवरी मीन लग्न वालों के लिए सेकंड फ़ेज़ में नेगेटिव रह सकता है। अदरवाइज पूरा सेकंड फ़ेज़ आपके लिए भी काफी अच्छा दिख रहा है, पॉजिटिव भी है और प्रोडक्टिव भी है। Short and sweet date wise prediction. RUPEN R Shah नाम के इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए और उसके बाद तीन ऑप्शंस आएँगे, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन चाहते हैं स्वागत है आपका। व्हाट्सएप नंबर थंबनेल में दिया हुआ है। कॉल मत कीजिएगा, कॉल्स हम नहीं ले पाएँगे। अपना नाम, बर्थ डिटेल्स और प्रॉब्लम्स डिटेल्स के साथ WhatsApp number nine seven one four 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 three one one zero, nine seven one four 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 three one one zero उसके ऊपर लिख दीजिए। अक्षय जी आपको वहां पे मिलेंगे, प्रोसीजर वहां पे समझा दिया जाएगा। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।